Welcome back on Stream of Dreams. आज बात होगी Likhitha इंफ्रास्ट्रक्चर्स लिमिटेड के बारे में। नाम से ही पता लग जाता है कि कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी हुई कंपनी है। पहले बात होगी कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में, फिर हम बात करेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स, देन बात होगी टेक्निकल चार्ट के ऊपर। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कंपनी के बिजनेस मॉडल के बारे में, तो कंपनी बेसिकली जो भी आजकल हमने देखा है, जो, अ, हमारे घर सिलेंडर आते थे जो पुराने समय में, वो अब बंद होकर के एक गै-, जो पाइपलाइन पड़ चुकी है जो कि गैस हमारे घर घर पहुंचाती है। जैसे कि पहले पानी आता था, अब वो गैस है जो हम घर में चूल्हा जलाने के लिए यूज़ करते हैं, वो गैस को आपके घरों तक पहुंचाने का जो कामकाज करती है वो ये कंपनी करती है Likhitha इंफ्रास्ट्रक्चर। यानी कि ये कंपनी पाइपलाइन बिछाने का कामकाज करती है। हो सकता है वो गैस आपकी आईजीएल की आ रही हो, या ओएनजीसी से आ रही हो, या गेल से आ रही हो, वो अलग बात है, लेकिन जो उसको बिछाने का जो कामकाज करती है वो Likhitha इंफ्रास्ट्रक्चर करती है। तो बेसिकली सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन में ये कंपनी पाइपलाइन बिछाने का कामकाज करती है। अगर हम बात करते हैं कौन-कौन से इन्होंने जो प्रोजेक्ट्स हैं जो कंप्लीट कर लिए हैं, एमपी यानी कि मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात, दिल्ली, यूपी, एक्स्ट्रा ऐसे बहुत सी सिटीज़ हैं या स्टेट्स हैं जहां पे इन्होंने अपने प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं। और कौन-कौन सी कंपनी इनके साथ जुड़ी हुई है आप देख सकते हैं, गेल जैसी कंपनी इनके साथ जुड़ी हुई है, आईजीएल यानी कि इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, दिल्ली वाले इनको बहुत ही, अ, अच्छे नाम से जानते होंगे। काफ़ी इनके जो सीएनजी के स्टेशन हैं दिल्ली में, और जो दिल्ली में मोस्टली गैस है वो इन्हीं की कम-, अ, पाइपलाइन से बिछी हुई के आती है। इसके बाद ओएनजीसी जैसी कंपनी भी इनकी सर्विसेज लेती है, यानी कि जो पाइपलाइन, अ, जो डालते हैं वो ओएनजीसी की जो गैस आपके घर में आती है वो Likhitha इंफ्रास्ट्रक्चर के द्वारा डाली हुई पाइप है। इसके बाद जो हमारे जो सीएनजी स्टेशन होते हैं उनका वो कंस्ट्रक्शन करने का जो कामकाज करती है वो भी Likhitha ही करती है। दोस्तों काफ़ी अच्छी कंपनी है। जो आने वाले जो भी जो कह सकते हैं इनके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं वो देखिए कहाँ कहाँ इनके प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। झारखंड जैसी स्टेट है, अ, वेस्ट बंगाल है, बंगाल, अ, बिहार है, तमिलनाडु है, क-, अ, तेलंगाना है, ये भी मतलब कि इनके जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट चलते हैं। इनमें से कौन-कौन से क्लाइंट्स हैं जो आपको जानते होंगे बेसिकली वो है BPCL, IGL, GAIL, Indian Oil, Adani gas. बहुत नाम सुना होगा अदानी गैस का, तो हो सकता है कहीं उनके पास ये शेयर भी हो आईजीएल के नाम से, अ, एजीएल के नाम से। तो एक बहुत ही अच्छे, अ, बिजनेस मॉडल है, क्योंकि आने वाले टाइम में हम देखने को मिलेंगे कि जो सिलेंडर है वो बेसिकली हमारे जो कल्चर से लुप्त हो जाएंगे एक किस्म के। हमको डोमेस्टिक के लिए इवन के इंडस्ट्रियल सिलेंडर भी अब ख़त्म हो जाएंगे। तो उसको गवर्नमेंट ने बहुत ही पहले कदम उठा लिए। अभी इसको 2030 तक में भी शायद प्लान है इंडियन गवर्नमेंट का भी, ये सभी के सारे जितने भी गैस डिस्ट्रीब्यूशन होगी वो पाइप के थ्रू होगी, सिलेंडर को हम निगलेक्ट कर देंगे। तो बहुत ही अच्छे इनके पास ऑर्डर आने वाले, अ, ईयर्स में देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कंपनी के मार्केट कैप की, तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो 750 करोड़ की कंपनी है, बहुत ही छोटी कंपनी है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं stock पी, बहुत ही रीजनेबल प्राइस के ऊपर ये stock आपको मिल रहा है दोस्तों। महज 15 का पी, मतलब कि एक मुंह में पानी आने वाला है जिस तरह का इसका बिजनेस मॉडल है। अगर आप फंडामेंटल्स देखोगे तो आप तो इसको कल ही बाय खरीदने के लिए तैयार हो जाओगे दोस्तों। अगर हम बात करते हैं रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड के, तो 35% के हैं दोस्तों। कितने अच्छे मार्जिन के साथ ये कंपनी कामकाज करती है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात कर लेते हैं तो वहां पर भी 26% के आसपास रिटर्न ऑन इक्विटी है, काफी अच्छे रिटर्न्स दे रही है कंपनी। इंडस्ट्री पी की बात कर लेते हैं तो 24 का है, यानी कि stock पी अपनी इंडस्ट्री पी से भी सस्ता मिल रहा है दोस्तों। तो अभी ही अभी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को फोन लगाइए और Likhitha के बारे में अपने रिव्यू जान लीजिए, उनके रिव्यू जान लीजिए और फिर उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप। उससे पहले कि अगर आप फोन लगाएं, उससे पहले हम आपको कुछ ओवरव्यू और दिखा देते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं profit loss statement के बारे में, तो यहाँ पर सेल देखिए दोस्तों, 2011 में जो सेल थी वो लगभग 18 करोड़ के आसपास हुआ करती थी, बहुत ही छोटी कंपनी थी। लेकिन उसके बाद अगर हम बात करते हैं मार्च 2022 के जब हम रिजल्ट काउंट करते हैं तो 250 करोड़ के आसपास सेल पहुंच चुकी है दोस्तों। इतना मैसिव जंप आप देख सकते हो, कितना तेजी से ये कंपनी ग्रोथ कर रही है अपने बिजनेस को लेकर के। तब जो Operating Profit Margin हुआ करते थे दोस्तों वो 7% के आसपास हुआ करते थे, लेकिन आज देखिए 20-22% तक के Operating Profit Margin company maintain कर रही है। इंफ्रास्ट्रक्चर के सेक्टर में इतने अच्छे मार्जिन के साथ शायद ही आपको कोई कंपनी मिलेगी दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं बैलेंस शीट की, तो रिजर्व देखिए दोस्तों जो 5 करोड़ के आसपास हुआ करते थे वो पहुंच चुके हैं 172 करोड़ के आसपास। और बोरिंग की बात कर लेते हैं तो बोरिंग नील है दोस्तों, कंपनी के पास डेट है ही नहीं है दोस्तों। आप देख सकते हैं बोरिंग नील है, कंपनी बैलेंस शीट बिल्कुल डेप्ट फ्री है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो कंपनी के प्रमोटर के पास लगभग 74% मतलब कि 74% की होल्डिंग है। इतने अच्छे अगर हम बात करते हैं प्रमोटर होल्डिंग के साथ कोई ही कंपनी आपको मिलेगी। बाकी की जो होल्डिंग है वो लगभग पब्लिक के पास अवेलेबल है, लगभग 25-26% के आसपास जो होल्डिंग है वो पब्लिक के पास है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कंपनी के चार्ट के बारे में, तो चार्ट से पहले अगर हम बात करते हैं Likhitha से पहले अगर हम बात कर लेते हैं, हमने यहाँ पर एक stock दिया था दोस्तों KPIT टेक्नोलॉजीज, जो कि लगभग 570 से लेकर 600 रुपए की बाइंग थी, जिसका कि सबसे पहला जो टारगेट था वो अचीव हो चुका है। लगभग सात सौ सात सौ पैंतीस रुपए के आसपास कंपनी ने अपना टारगेट, stock ने अपना टारगेट जो अचीव कर लिया है। अब कई यूजर्स हैं जो हमारे व्यूअर्स हैं जिन्होंने ये बाय किया था, उनका क्या कहना था अभी आगे हम क्या करें, हमने सेल कर दिया इसको, अब दोबारा क्या परचेज कर लें? तो जी हाँ दोस्तों, आप दोबारा परचेज कर सकते हैं, लेकिन जो लेवल है वो थोड़े से अप हो चुके हैं। जो लेवल्स अब मेंटेन हो रहे हैं वो लगभग 640 से लेकर के 675 रुपए के बीच में अगर आपको ये stock मिलता है तो आप वहां पर इसको बाय कर सकते हैं दोस्तों। हो वो आने वाले दिनों में आपको ये लेवल्स आते हुए देख सकते हैं केपीआईटी टेक्नोलॉजी में। जिस भी पर्सन ने इसमें थोड़ी सी कम बाइंग करी थी लगभग 570 के आसपास, तो अब वो 640 और 675 के बीच में ये बाइंग कर सकता है दोस्तों। हम शॉर्ट वीडियो के माध्यम से एक बार आपको बता भी देंगे भी ये हाँ आप ये बाइंग का समय आ चुका है, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ अब इसमें बाइंग स्टार्ट हो चुकी है, ये stock 640 और 670 के बीच में आ चुका है। तो उसके बाद जो टारगेट्स होंगे तो वो कौन से होंगे, तो सबसे पहला जो टारगेट होगा वो लगभग 735 के आसपास का ही होगा, लेकिन जो उसके नेक्स्ट टारगेट होगा वो लगभग 810 रुपए का टारगेट निकल के आएगा दोस्तों। तो आपको 810 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। इसके बाद अगर हम बात करते हैं Likhitha की, आप देख सकते हैं Likhitha की चार्ट भी सेम ही दिखेगा आपको दोस्तों। Likhitha, ये रहा Likhitha का चार्ट दोस्तों, सेम राउंडिंग बॉटम पैटर्न यहाँ पर जो है हमको केपीआईटी टेक्नोलॉजी में देखने को मिल रहा था, सेम राउंडिंग बॉटम पैटर्न, और उसका यहाँ पर breakout अब दोबारा रिट्रेस करके उन्हीं लेवल्स के आसपास आ रहा है जहां पर आपको बाय करना है दोस्तों। तो जो लेवल्स हैं वो हैं दोस्तों तीन सौ पचहत्तर रुपए से लेकर के आप तीन सौ साठ रुपए के बीच में Likhitha का शेयर बाय कर सकते हैं। और जो इसका सबसे पहला टारगेट होगा वो होगा चार सौ बाईस रुपए का, जो दूसरा टारगेट होगा वो होगा चार सौ पैंसठ रुपए का। लेकिन आपको ये बाइंग तभी करनी है दोस्तों जब आपका फाइनेंशियल एडवाइजर आपको सलाह दे। आप एक बार उसके फंडामेंटल्स चेक करवा लीजिए अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को, क्योंकि दोस्तों हम SEBI Registered नहीं है। कृपया निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर ले लें। और इस stock को दोस्तों हमें कभी भी एकदम से बाय नहीं करना है, चंक्स में बाय करना है, यानी कि थोड़े-थोड़े टुकड़ों में इसको बाय करना है। सबसे पहले जो बाइंग आपकी होगी वो लगभग तीन सौ साठ रुपए से लेकर के तीन सौ पचहत्तर रुपए के बीच में स्टार्ट होगी। जैसे ही ये लेवल द्वारा तीन सौ पचहत्तर के ऊपर ये stock कुछ दिन बाद आपको दिखता, आपको चढ़ता हुआ दिखाई देगा ग्रीन कैंडल्स के साथ, तब आपको थोड़ा सा बाय कर लेना है। चार सौ बीस के आसपास भी आपको थोड़ी सी बाइंग कर लेनी है दोस्तों, इस फॉर the target of four sixty five. तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, जल्द हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।